अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद, हंसता मुस्कुराता रखें। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत मेहरबान, नहायत रहम वाला है। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आई हूँ। यकीन माने samosa बनाना भूल जाएंगे अगर आपने इस रेसिपी को ट्राई किया। pinwheel samosa बाइट लेके आई हूँ, थोड़ी सी मेहनत में और बहुत ही कम, थोड़े से चिकन में आप बहुत ज़्यादा सा samosa बना के आप अपने मेहमानों को खिला सकते हैं, अपने अफ्तार की शान को बढ़ा सकते हैं, अपनी ईद को चार चाँद लगा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है और क्या-क्या सामान लिया है। तो उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आया करे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे देखिए हमने एक कढ़ाई ली हुई है और कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल हम नहीं डालेंगे कि हमारी स्टफिंग में बहुत ज़्यादा तेल हो जाए। थोड़ा सा तेल हमने डाल दिया और गर्म होने के बाद हम इसमें एक चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन और आधा चम्मच हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे। अगर आप चाहें तो मिक्सी में हल्का सा दरदरा सा पीस भी सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा सा भूनने के बाद हम इसमें तीन सब्ज़ मिर्चों को हमने बारीक कट करके रख लिया है, इसको शामिल कर रहे हैं। मिर्च अपने हिसाब से डालें, कितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से डालें। थोड़ा सा हम इसे भून लेंगे, कुछ सेकंड तक हम इसे भूनेंगे। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो यहाँ पे हम कुछ मसाले डाल रहे हैं। आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर और आधा चम्मच हमने लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अब इन पाउडर मसालों को भी हम थोड़ी देर तक भून लेते हैं, लेकिन जलने नहीं देंगे, बस थोड़ा सा भूनेंगे और आँच को हमने हल्का रखा हुआ है। इसके बाद हम इसमें ग्रेटेड पाँच आलूओं को शामिल कर देंगे। पाँच आलू हमने उबाल के इसे ग्रेट करके लिया है। ध्यान रखें आलूओं को ग्रेट करके ही लीजिएगा, आलूओं को मैश करके नहीं लेना है। अगर मोटी-मोटी गुठलियाँ होंगी तो फिर आप जब फैलाएंगे तो आपकी स्टफिंग आसानी से नहीं फैलेगी, तो इसलिए ग्रेट करके लेंगे तो बहुत ही आसानी से अच्छे से बराबर से फैल जाएंगी। तो यहाँ पे एक चम्मच नमक और हमने एक प्याली सब्ज़ धनिया बारीक कटी हुई शामिल कर दी है। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर रहे हैं। नीचे कढ़ाई में थोड़ा सा लगेगा, कोई बात नहीं, बहुत ही अच्छा सा उससे टेस्ट आता है भुनाई करते हुए जो लगता है, तो उसको आपने निकाल निकाल के भुनाई करनी है। और यहाँ पे हमने आधा चम्मच गरम मसाले का पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला भी शामिल कर दिया है और आधा ही चम्मच यहाँ पे हम आमचूर पाउडर शामिल करेंगे। सभी चीज़ों को डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है स्टफिंग को। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज हमारी स्टफिंग तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने थोड़ी सी बीच में जगह बनाई है और यहाँ पे हम थोड़ी सी प्याज शामिल कर रहे हैं। अच्छे से अब प्याज के साथ हम अपनी स्टफिंग को भून लेंगे। बहुत ही अच्छे से आलू की हम भुनाई करेंगे, बहुत ही अच्छा सोधा सोधा सा टेस्ट आ जाएगा। तो हमने नीचे से इस तरीके से निकाल निकाल के इसकी भुनाई कर लेनी है दो मिनट तक तकरीबन। तो यहाँ पे हमारी स्टफिंग बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाती है। अगर हम आँच बंद करके बस इस स्टेज पे बनाना चाहें तो अपनी रेसिपी को बना सकते हैं। यहाँ पे मैं चिकन डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पे सौ ग्राम तकरीबन चिकन उबाल के मैंने इसको अदरक, लहसुन, काली मिर्च और नमक के साथ अच्छे से इसे उबाल लिया है। तो इसको मैं शामिल कर रही हूँ। तो यहाँ पे सभी चीज़ें चिकन के अंदर मौजूद हैं, तो यहाँ पे कोई मसाला बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, नमक वगैरह सब कुछ चिकन में है। तो हम यहाँ पे चिकन को शामिल कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके यहाँ पे हमारी स्टफिंग बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुकी है चिकन वाली। तो इसे साइड पे रखते हैं और चलिए अब हम इसको बनाने के लिए एक आटा गूँध लेते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम यहाँ पे डेढ़ कप मैदा लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे। आप अपनी पसंद का कुछ भी शामिल कर सकते हैं, ऑयल भी शामिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने घी डाला है, नमक और मैंने थोड़ी सी कलौंजी दाना को हथेली पे मसल के इस पर डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे सख्त सा डो लगा लेना है। बहुत ही सख्त सा लगाएंगे, जैसे समोसे के लिए लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। थोड़ा सख्त रहेगा तो ज़्यादा अच्छा बनेगा, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पे सेट होने के लिए हम 10 मिनट के लिए रख देंगे और 10 मिनट के बाद एक बार हम फिर से आटे को अच्छे से गूँध लेंगे। तो एक मिनट तक हम गूँधने के बाद इसका तीन हिस्सा बनाएंगे। अगर आप चाहें बहुत ही लंबी सी बनाना चाहें तो आप दो भी बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने तीन हिस्सा बना लिया है और इसको हम बेलेंगे रोटी की तरह। बिल्कुल जितनी पतली रोटी होती है ना उतना पतला हम बेल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसकी थिकनेस यही है और यहाँ जो साइडों पे थोड़ा सा है इस तरीके से हम कट कर देंगे। थोड़ा सा साइडों का कट कर देंगे तो फिर हमें अच्छा सा शेप बनाने में दिक्कत नहीं आएगी, साइडों से ज़्यादा ख़राब नहीं होगा। और इसके ऊपर हम इस तरीके से स्टफिंग को फैलाएंगे। पहले हाथ पे लेंगे और हथेली पे इस तरीके से पतला सा फैला के रखने के बाद हमने इस तरीके से हाथ से बहुत ही अच्छे से फैला देना है। और फिर एक साइड से इस तरीके से उठाएंगे और रोल करेंगे थोड़ा टाइट सा, बिल्कुल बीच में जगह ना रहे। इस तरीके से हमने अच्छे से ध्यान से इस तरीके से टाइट से रोल कर लेना है। थोड़ा सा इस तरीके से रोल आउट करके हम बराबर कर लेंगे। और कितनी भी तेज़ छुरी आप लें तो ज़रूर आपकी लेयर ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए मैं धागे का इस्तेमाल कर रही हूँ। दोनों साइडों से इस तरीके से नीचे से मैं धागा डालूंगी और दोनों साइडों से पकड़ के इस तरीके से खींच दूंगी। और बहुत ही अच्छे से देखिए हमारा एकदम लेयर वाला पिन व्हील बाइट बिल्कुल बन के तैयार है। तो इसी तरीके से हमने सब बना के रख लिया है। बहुत ही जल्दी और बहुत ही ईजी तरीके से बन जाता है। यहाँ पे देखिए मैंने मैदे का एक घोल बनाया हुआ है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। मैदा और नमक डाल के मैंने यहाँ पे घोल बनाया है। बस पतला सा घोल बनाया है कि बहुत ही हल्की सी इसके ऊपर कोटिंग हो जाए और स्टफिंग बिल्कुल बाहर ना निकले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे तेल पहले से ही मेरा गर्म है, रमज़ान शरीफ चल रहे हैं तो सभी चीज़ें फ्राई होती हैं। तो देखिए इस तरीके से एक छोटा सा टुकड़ा मैंने डाल के चेक किया है। बस इतना हल्का ही हमको गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म में हम नहीं डालेंगे, थोड़ा हल्के गर्म में डालेंगे और आंच को थोड़ा सा लो रख के ही हम फ्राई करेंगे। लगभग छः से सात मिनट तक हम अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि बहुत ही क्रिस्पी सा हमारा तैयार हो। तो यहाँ पे देखिए एक आध मिनट के बाद हमने साइडों को चेंज किया और इसी तरीके से हम साइडों को चेंज करते हुए बनाएंगे। यहाँ पे जो झाग आ रहा है वो तेल ख़राब नहीं है। अंडे का स्नैक मैंने अभी इसके पहले फ्राई किया था इसलिए थोड़ा सा झाग आ रहा है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से जब गोल्डन कलर आ जाए, बिल्कुल क्रिस्पी से बन जाए, तो फिर हमने इन्हें निकाल लेना है। बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया, बहुत ही खूबसूरत से हमारा स्नैक बनकर तैयार हो चुका है। और इस तरीके की बहुत सारी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो चैनल का विजिट करें और प्लेलिस्ट हमारी रमज़ान शरीफ के लिए चेक करें। तो देखिए बहुत ही लो बजट में, बहुत ही थोड़े से चिकन में आप बहुत ढेर सारा स्नैक बना सकेंगे। तो इस तरीके से आप ईद पर ट्राई करें, अफ्तार पर ट्राई करें। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका ज़रूर दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों की रिज़्क में, उम्र में, ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।